अब दोस्तों आपको यह तो मालूम होगा कि भ्राठ गुलिका आभका हुआ है आपको यह भी बता होगा वाप कि उन्हों निराकार माना जाता है, अमर माना जाता है इसलिए ब्राट कोली ने अपने बेटे का नाम अकायर अकाय तो दोस्तों आप क्या सूचते हो कि ब्राट कोली ये सच्चे सनातनी है या नहीं कमेंट करके बता है